आचार्य चाणक्य अपने नीति शास्त्र में एक श्लोक के माध्यम से कहते हैं कि किस प्रकार के व्यक्ति की मदद करनी चाहिए और किस प्रकार के व्यक्ति से दूर रहना चाहिए, क्योंकि ये लोग मदद के बदले भी धोखा ही देते हैं। देखिए, मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, हर किसी की मदद करता है, लेकिन कई बार क्या होता है, आप मदद तो करते हैं लेकिन आप खुद ही मुसीबत में फंस जाते हैं, आपको नुकसान हो जाता है। तो आज हम उसी प्रकार की बातें आपको बताने वाले हैं, आखिर किनसे दूर रहना चाहिए, किनकी मदद नहीं करना चाहिए। वे कहते हैं कि जो व्यक्ति मूर्ख हैं उनसे दूर रहें, उनकी मदद भी ना करें और ना ही उनको ज्ञान दें, ना ही उनसे बहस करें, क्योंकि मूर्ख व्यक्ति जो है पहले तो अपनी मूर्खता से आपको अपने लेवल पर लाएँगे और फिर अपने ही तरीके से आपको मात देंगे। तो ऐसे लोगों से हर हाल में दूर रहना चाहिए, ना तो उनकी दोस्ती भली ना ही दुश्मनी। हो सकता है आपकी बात को वो गलत तरीके से लें और आपका ही नुकसान हो जाए, इसलिए ऐसे लोगों से हमेशा ही संभल के रहें। किसी भी व्यक्ति की समझदारी उसके चरित्र पर भी निर्भर करता है, ये भी सत्य है। और चाणक्य कहते हैं, जिस व्यक्ति का चरित्र ठीक ना हो उसके करीब नहीं रहना चाहिए, क्योंकि चरित्रहीन लोग अपने नुकसान की ज़्यादा उन्हें फिक्र नहीं होती, क्योंकि वो उनका तो चरित्र ही गड़बड़ है, लेकिन वो आपका नुकसान जरूर कर सकते हैं। इनका साथ देने से क्या होता है ना, समाज के भी लोग आपको गलत समझते हैं, उनके साथ आपका उठना बैठना हो तो लोग भी आपको गलत नज़रिए से ही देखेंगे, चाहे आप कितना भी पावन क्यों ना हो। इसलिए ऐसे लोगों से दूर रहें तो आपका दुर्भाग्य भी आपसे दूर रहता है। और आचार्य चाणक्य कहते हैं तीसरे व्यक्ति के बारे में, ऐसे लोग जो कभी किसी भी तरह से उनको लगता है जीवन में सब कुछ गड़बड़ ही है, हमेशा दुखी का दुख, दुख होने का रोना ही रोते हैं, हमेशा अपने रोना रोने के लिए ही सबके साथ घुल मिलते मिलते हैं, मेरे पास ये नहीं है, मेरे ये हो गया वो हो गया। तो ऐसे लोग कभी संतुष्ट हो ही नहीं सकते। आप उन्हें कुछ भी दे दो, वो खाना खा लेंगे फिर कहेंगे अरे इसमें तो नमक ही कम था। ये इस टाइप के लोगों से दूर रहे, क्योंकि ऐसे लोगों के साथ रहने से सिर्फ बुराई ही मिलेगी और वो खुद तो खुद जैसे हैं असंतुष्ट हैं ही, आप भी धीरे धीरे वैसे हो जाएंगे। तो इन तीन लोगों से करीब जाओगे तो दुख ही मिलेगा, सुख कभी नहीं मिलेगा। अगर पसंद आए तो लाइक कर सब्सक्राइब कीजिएगा। हर हर महादेव, धन्यवाद।